हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study our life में। तो ये जो हमारा NCERT का बुक है, जिसमें आज chapter 8 करेंगे, science का बुक है, और इसमें हमें पढ़ना है आज शरीर में गति से संबंधित। तो शरीर में जो गति होता है वो कैसे कैसे होता है, इसके बारे में आज बात करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो जरूर वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दिया हुआ है कि बिल्कुल शांत होकर बैठिए तथा अपने शरीर में होने वाली गतियों का अनुभव कीजिए। आप समय समय पर अपनी पलकें को झपकते ही होंगे, श्वास लेते होंगे। अपने शरीर में होने वाली गति के प्रक्षेपण कीजिए। हमारे शरीर में स्वतः ही अनेक गतियां निरंतर होती रहती है। तो क्या होता है कि हमारे शरीर में ना तो विभिन्न प्रकार से हमारे शरीर में मोमेंट होते रहता है, जैसे सांस का लेना, पलक का झपकना, या फिर हाथ घुमाना, सर का घूमना। तो इस तरीके से क्या होता है कि शरीर में जो है विभिन्न प्रकार से हमें गति देखने को मिलता है। तो अब दिया है कि जब आप अपनी नोटबुक में लिखते हैं तब आपके शरीर में कौन सा भाग गति करता है। तो हाथ, जब हम लिखते होंगे तो कौन सा भाग गति करता है, हाथ करता है। जब आप मुड़कर अपने मित्र को देखते हैं तो शरीर का कौन सा भाग गति करता है। तो जब हम पीछे मुड़ के देखते हैं या फिर अगल बगल देखते हैं तो कौन सा शरीर का गर्दन वाला भाग जो होता है वो मोमेंट करता है। उपयुक्त सभी उदाहरण में आपके उसी स्थान पर रहते हुए भी आपके शरीर में कोई ना कोई भाग गति करते रहता है। तो हम जहाँ खड़े रहते हैं वहीं से हम शरीर का अपना कोई ना कोई ना कोई पार्ट को मोमेंट करते रहते हैं। आप एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं, आप उठकर अपने अध्यापक के पास जाते हैं, कक्षा के बाद विद्यालय के मैदान में जाते हैं अथवा विद्यालय के बाद अपने घर जाते हैं। तो इस स्थिति में आप एक स्थान से दूसरे स्थान तक वास्तव में चलकर जाते हैं। तो क्या होता है, जब चलकर हम कहीं जाते हैं तो कौन सा पार्ट हमारा मोमेंट करता है, तो पैर करता है। लगभग लगभग पूरा बॉडी भी इस मोमेंट करता है। जब हम चलते हैं तो दोनों हाथ भी मोमेंट करता है, पैर भी मोमेंट करता है, लेकिन ज़्यादा वर्क जो करता है वो हमारा पैर करता है। आप चलकर, दौड़कर या कूदकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं। आइए अपने मित्र अध्यापक इसे स्किप करते हैं। तो मोमेंट करता है। अब दिया है कि जंतु एक स्थान से दूसरे स्थान तक किस प्रकार गमन करते हैं, इसके बारे में हमको पढ़ना है। तो सबसे पहले हम इस सारणी के बारे में बात करते हैं जो दिया हुआ है, विभिन्न जंतुओं किस प्रकार से गति करते हैं। तो सबसे पहले जंतु एक स्थान से दूसरे स्थान तक कैसे गमन करते हैं, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो जंतु में सबसे पहले गाय का लेते हैं। गाय जो है पैर के द्वारा गमन करता है और वह चलती है, गाय चलती है। मनुष्य भी पैर के द्वारा गमन करता है, मनुष्य भी चलती है। उसके बाद सांप, सांप क्या करता है, संपूर्ण शरीर से रेंग कर चलता है। पक्षी पंख के माध्यम से उड़ता है। उसके बाद कीट, कीट भी उड़ने का काम करता है, पंख होता है। मछली, मछली में भी पंख होता है लेकिन वो तैरने का काम करता है। अब है चलना, टहलना, दौड़ना, उड़ना, छलांग मारना, रेंगना, तैरना इत्यादि। जंतुओं के एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के कुछ ढंग हैं। जंतुओं के एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के तरीके में इतनी अधिक विविधता क्यों है? तो मतलब मनुष्य से लेकर जानवर तक में सब जो है वो विभिन्न प्रकार से मूवमेंट करते हैं। जैसे सांप की बात की हमने तो वो रेंगने का काम करता है, पक्षी का बात की वो उड़ता है, मनुष्य चलता है।
तो इस तरीके से विभिन्नताएं देखने को मिलती हैं। अब दिया है मानव शरीर एवं इसकी गतियां। तो मानव शरीर और इसकी गतियां के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले इसे पढ़ते हैं। जंतु की विविध गतियों पर ध्यान देने से पूर्व आइए अपने शरीर के कुछ गतियों को ध्यानपूर्वक देखें। क्या आपके विद्यालय में शारीरिक व्यायाम करते समय आनंद आता है? तो कह रहा है कि जब हम लोग स्कूल में एक्सरसाइज वगैरह करते हैं तो उसमें आनंद आता है। तो उसमें भी क्या होता है, उसमें भी बॉडी हमारा मूवमेंट करता है। विद्यालय में शारीरिक व्यायाम करते समय आपके हाथ पैर किस प्रकार गति करते हैं? आइए हमारा शरीर जिन गतियों को करने जिन गतियों को करने योग्य है, हम उनमें से कुछ शारीरिक गतियों को करने का प्रयास करें। ठीक है, तो शारीरिक गति को करने का प्रयास करें। तो दिया है कि सबसे पहले एक काल्पनिक विकेट पर काल्पनिक गेंद फेंकने का प्रयास कीजिए। तो जब हम हम लोग बैट बॉल खेलते हैं तो क्या करते हैं कि विकेट पे बॉल को फेंकते हैं, तो अपने हाथ किस प्रकार घुमाते हैं, तो हाथ को क्या करते हैं, पीछे की ओर ले जाते हैं, फिर आगे की ओर ला के उसे बॉल को फेंकने का काम करते हैं। तो उस समय क्या होता है कि कंधा जो है हमारा वो वृत्ताकार यानी कि गोलाकार रूप में घूम जाता है। आपका कंधा भी गति करता है और उस टाइम हमारा कंधा भी गति करता है। नेक्स्ट है, पीठ के बल लेट जाइए तथा अपने पैरों को कूल्हे के चारों ओर घुमाइए। अब क्या करना है, पीठ के बल बैठना है और पैरों को चारों तरफ घुमाना है। अपनी भुजा को केहनी से ऊपर नीचे कीजिए। अपने भुजा से केहनी को क्या करना है, ऊपर नीचे मोमेंट करना है। इसी प्रकार पैरों को घुटने से मोड़िए, अपने हाथों को अपने पार्श्व में सीधा तानिए, भुजा को मोड़ते हुए अंगुलियों से कंधे को छुइए। आपने अपने नीचे की ओर झुकने का प्रयास कीजिए। क्या आप ऐसा कर पाते हैं? तो I hope कि हम लोग ऐसा कर पाते हैं। अपने शरीर के विभिन्न हिस्सों से गति करने का प्रयास कीजिए। प्रक्षेपण सारणी 8.2 में नोट कीजिए। क्या कारण है कि हम अपने शरीर के कुछ अंगों को स्वतंत्र रूप से किसी भी दिशा में घुमा सकते हैं। तो शरीर का कुछ पार्ट जो है जिसे हम लोग चारों तरफ घुमा सकते हैं, लेकिन कुछ पार्ट ऐसे भी हैं जिसे हम लोग मूवमेंट नहीं कर सकते हैं। अब दिया है कि जबकि कुछ अंगों में केवल एक ही दिशा में घुमा सकते हैं, हम अपने शरीर के कुछ भागों को घुमाने में असमर्थ क्यों रहते हैं? तो बात करते हैं क्रियाकलाप देखते हैं। क्रियाकलाप फर्स्ट में दिया है कि एक पैमानों को अपने हाथ पर 8.1 में चित्र में दिया है कि एक अपने हाथ को सीधा रखना है और क्या करना है कि उसमें एक सीधा सा लकड़ी को बांध देना है, इस तरीके से जिस तरीके से इसमें बांधा हुआ है। तो क्या इसके बाद, इसमें बांधने के बाद आप अपने केहनी को मोमेंट कर सकते हैं? तो ये मोमेंट नहीं हो पाएगा क्योंकि ये सीधा बंधा हुआ है, जिससे कि हमारा केहनी जो है वो मुड़ नहीं पाएगा। ठीक है, तो आगे देखते हैं, दिया हुआ है कि हमारे शरीर में गतियाँ, तो हमारे शरीर में जो गतियाँ होती है कौन कौन सा पार्ट हमारे शरीर का गति करता है, इसके बारे में बात करते हैं।
जैसे कि देख सकते हैं कि गर्दन को हम लोग मोमेंट करते हैं, फिर कलाई को मोमेंट करते हैं, उंगली को भी घुमाते हैं, घुटना हमारा मुड़ता है, एड़ी चलने का काम करता है और एड़ी के माध्यम से हम लोग चारों तरफ घूम भी सकते हैं। फिर पीठ, पीठ क्या है, पीठ मोमेंट नहीं करता है, सिर हमारा मोमेंट करता है, दाएं बाएं घूम जाता है सिर। तो इस तरीके से हमने इस चित्र में देखा। भुजा भी क्या है, भुजा भी हमारा मोमेंट करता है। अब आगे देखते हैं, क्या आपने ध्यान दिया है कि हम शरीर के विभिन्न अंगों को उसी स्थान से मोड़ अथवा घुमा पाते हैं जहां पर दो हिस्सों एक दूसरे से जुड़े होते हैं। अब देखिए कि शरीर का जो पार्ट दो हिस्सों में बटा होता है उसी को हम लोग मोमेंट कर सकते हैं। जैसे कि हम बात करें कोहनी, कंधा, गर्दन, ये सब क्या है, ये सब सारे पार्ट को, ये सब दो जो है दो पार्ट में बटा हुआ है, इसीलिए हम इसको मोमेंट कर सकते हैं। कोहनी को भी हम लोग घुमा सकते हैं, कंधा को भी मोमेंट करते हैं, गर्दन को हम लोग भी दाएं बाएं ऊपर नीचे घुमा सकते हैं। तो इस क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, संधि कहते हैं। तो संधि किसे कहते हैं, वह स्थान जहां शरीर के दो हिस्से एक दूसरे से जुड़ते हैं तथा उनकी गति संभव हो जाती है, उसे संधि कहते हैं। अब बात करते हैं वास्तव में इन संधियों को कौन-कौन सी वस्तु परस्पर बांधती है। अपनी उंगली द्वारा अपने सिर, चेहरे, गर्दन, नाक, कान, कंधे के पीछे हाथ, पैर, उंगली एवं पदांगुलियों को दबाइए। क्या आपको ऐसा अनुभव हुआ कि आपकी उंगली किसी कठोर वस्तु को दबा रही है? ये कठोर संरचनाएं अस्थियां हैं। तो जब हम लोग किसी पार्ट को दबाते हैं तो अंदर में पता चलता है कि कुछ कठोर सा है, तो वो क्या होता है, वो हमारे शरीर का एक पार्ट होता है, मतलब शरीर के अंदर अस्थियां होती है। अपने शरीर के अन्य भागों में इस प्रक्रिया को दोहराइए। इतनी सारी अस्थियां, जब अस्थियों को नहीं मोड़ा जा सकता तब हम अपनी कोहनी को कैसे मोड़ लेते हैं? तो इसलिए मोड़ लेते हैं क्योंकि वहाँ पे दो पार्ट में अस्थियाँ जो है दो पार्ट में बटा होता है, इसलिए हम लोग वहाँ पे मोमेंट कर सकते हैं। हाथ के ऊपरी हिस्से से लेकर कलाई तक एक लंबी अस्थि नहीं होती है, इसीलिए अभी बताएं कि जो क्या होता है कि एक पूरी नहीं होती है, दो पार्ट में बटा होता है। वास्तव में अनेक अस्थियां कोहनी तक जुड़ी रहती है। इसी प्रकार हमारे शरीर के प्रत्येक हिस्से में अनेक अस्थियां हैं। हम अपने शरीर को कैसे उसी स्थान पर हिला या झुका नहीं सकते जहां ये अस्थियां एक दूसरे से मिलती है। विभिन्न गतिविधियों एवं विभिन्न प्रकार की गतियों के लिए हमारे शरीर में अनेक प्रकार की संधियां होती है। आइए उनमें से कुछ के बारे में जानें। तो संधियां जो विभिन्न प्रकार की होती है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले इसमें देख सकते हैं इसका नाम है कंदुक खलिका संधि। कंदुक खलिका संधि किसे कहते हैं, इसे पहले हम समझते हैं, फिर इसे डायग्राम के माध्यम से देखते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे ये जो है ना दो अस्थियों के बीच ये व्हाइट कलर कलर का जो कटोरी के सेफ जैसा गोल गुहा धंसा हुआ है उसे कंदुक खलिका संधि कहा जाता है। किसे कहते हैं? एक अस्थि का गेंद वाला गोल, एक अस्थि का अस्थि का गेंद वाला गोल हिस्सा दूसरी अस्थि की कटोरी रूपी गुहाई, गुहिका में धंसा हुआ इस प्रकार की संधि सभी दिशा में गति प्रदान करती है। तो ये क्या करता है, ये मोमेंट करता है। ये जो है जैसे कि एग्जाम्पल में हम लोग लिख सकते हैं कंधे की संधि। तो ये क्रियाकलाप दिया हुआ है, इसे पढ़ते हैं। क्रियाकलाप सेकंड में है कि कागज की एक पट्टी को एक बेलन यानी सिलेंडर के रूप में मोड़िए, रबर अथवा प्लास्टिक की एक पुरानी गेंद में एक छेद करके उसमें मोड़ मोड़े हुए कागज के बेलन को डालिए, जैसा कि चित्र 8.2 में दर्शाया गया है। देखते हैं 8.2, देखिए फिगर देख सकते हैं, कद्दू खल का संधि बनाना कैसे बनाया हुआ है। तो ये जो है ना कटोरी गोल सा और ये गेंद जैसा दिख रहा है यहाँ पे, और ये कागज का बेलन बना हुआ है। तो इसे क्या कद्दू खलिका संधि बनाना कहते हैं। तो इस तरीके से बनता है। को गेंद पर चिपका सकते हैं। गेंद को एक छोटी कटोरी में रखकर चारों ओर घुमाने का प्रयास कीजिए। क्या गेंद कटोरी में स्वतंत्र रूप से घूमती है? क्या कागज का बेलन भी घूमता है? अब कल्पना कीजिए कि कागज का बेलन आपका हाथ है तथा गेंद इसका एक सिरा है। कटोरी कंधे के उस भाग के समान है जिस जिससे आपका हाथ जुड़ा है। एक अस्थि का गेंद वाला गोल हिस्सा, एक मिनट, एक अस्थि का गेंद वाला गोल हिस्सा दूसरी अस्थि की कटोरी रूपी गुहिका में धंसा हुआ है। इस प्रकार की संधि सभी दिशाओं में गति प्रदान करती है और इसे ही कद्दू खलिका कहा जाता है। तो ये हम समझे। अब आगे देखते हैं। अब दिया है गतियों के उपयुक्त प्रकार की संधियां का, तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, श्रेणी अस्थि कहते हैं, और ये जांघ की अस्थि है। आगे देखते हैं, दिया हुआ है कोई अन्य उदाहरण खोज सकते हैं, इसे स्किप करते हैं। अब है धुराग्र संधि। धुराग्र संधि के बारे में बात करते हैं। ये जो है गर्दन तथा सिर को मोड़ने वाली संधि है। गर्दन और सिर को मोड़ने वाली संधि को क्या कहा जाता है, धुराग्र संधि कहते हैं। इसके द्वारा सिर को आगे पीछे दाएं बाएं घुमा सकते हैं। इन गतियों को करने का प्रयास कीजिए। यह गति हमारे हाथ की उस गति से किस, यही जहाँ से जो शरीर हमारा गर्दन जो हमारा मोमेंट करता है, इसी पार्ट को क्या कहते हैं, धुराग्र संधि कहते हैं। ठीक है, विभिन्न प्रकार प्रकार भिन्न हैं, जिसमें कंदुक खलिका संधि द्वारा हाथ को पूर्णतः वृत्ताकार रूप में घुमा सकते हैं। धुराग्र संधि में बेलनाकार अस्थि वाले एक छल्ले घूमते हैं। ठीक है, तो अब इससे पहले हम समझे कि संधि के प्रकार में कंदुक खलिका संधि, उसके बाद दूसरा क्या समझे, धुराग्र संधि। तो धुराग्र संधि जो होता है वो गर्दन तथा सिर को जोड़ने वाली संधि धुराग्र संधि कहलाती है। और इसकी सहायता से क्या होता है कि गर्दन जो है आगे पीछे दाएं बाएं आसानी से घुमा जा सकता है। अब नेक्स्ट है हमारा हिंज संधि। हिंज संधि के बारे में हम बात करते हैं। तो ये हिंज संधि जो होता है, घर के किसी दरवाजे को बार बार खोलिए और बंद कीजिए। इसके कब्जे को ध्यानपूर्वक देखिए, यह दरवाजे को आगे और पीछे की ओर खोलने देता है।
क्रियाकलाप तीन देखते हैं। क्रियाकलाप तीन में आइए कब्जे की गति के प्रकार को देखें। एक मोटे कागज तथा गत्ते का बेलन यानी सिलेंडर बनाइए, जैसा कि 8.5 में दिखाया गया है। चित्र के अनुसार गत्ते अथवा कागज के बेलन मध्य छेद करके एक छोटी पेंसिल लगाइए। गत्ते का एक और टुकड़ा लेकर उसको इस प्रकार मोड़िए कि वह आधा बेलन बन जाए। इस पर इस पर दूसरे बेलन को सरलता से घुमाया जा सके। आधे बेलन आधे बेलन पर रखा पूर्ण बेलन कब्जे की भांति है। पेंसिल लगे बेलन को चलाने का प्रयास कीजिए। देख सकते हैं डायग्राम दिख रहा है, देख सकते हैं कैसे इस तरीके से एक बेलन बनाया गया है और ऊपर से दो बेलन को चिपकाया गया है और फिर इसे घुमाने का प्रयास किया जा रहा है। तो यह हिंज जैसी संधि द्वारा गति दिशा में जाती है, वही दिया हुआ है। यह गति आपके द्वारा बनाए गए कंदुक खलिका संधि की गति के गति से किस प्रकार भिन्न है? क्रियाकलाप फर्स्ट में से कोहनी में इसी प्रकार की गति देखी गई थी। तो इस हिंज संधि का मतलब ये हुआ, इसे कब्ज संधि भी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? कब्जा संधि भी कहते हैं। यह दरवाजे में लगे कब्जे की तरह कार्य करती है। सिर्फ आगे पीछे एक ही दिशा में गति हो सकती है, इसे हिंज संधि कहते हैं। जैसे हाथों की कोहनी हो गया, पैरों का घुटना हो गया, ये सबको क्या कहते हैं? ये सब जो मूवमेंट करता है उसको हिंज संधि कहते हैं। अब है अचल संधि। अचल संधि अचल संधि किसे कहते हैं, सबसे पहले इसके बारे में जानते हैं। तो अचल संधि जो होता है, अचल संधियां मस्तिष्क के जोड़ों के बीच पाई जाती है। कहाँ? मस्तिष्क के जोड़ों के बीच पाई जाती है। इनमें गति नहीं होती है। जैसे कि ऊपरी एवं कपाल के मध्य अंचल संधि होती है। कहाँ होती है अंचल संधि? ऊपरी एवं कपाल के मध्य जो होती है वो अंचल संधि होती है। देख सकते हैं दिया हुआ कि ऊपरी जबड़े एवं कपाल के मध्य मध्य अंचल संधि होती है। हमने केवल कुछ संधियां ही चर्चा की जो हमारी अस्थियों को एक दूसरे से जोड़ती है। हमारे शरीर के विभिन्न अंगों को विभिन्न आकृतियां कौन प्रदान करता है? तो हमारे शरीर में जो विभिन्न आकृतियां हैं वो कौन प्रदान करता है? तो यदि आप एक गुड़िया बनाना चाहते हैं तो आप पहले क्या बनाएंगे? संभवतः गुड़िया की एक आकृति प्रदान करने के लिए आप एक ढांचा तैयार करेंगे, यानी कि जिसे हम लोग कंकाल कहते हैं। ऐसा नहीं करेंगे। हमारे शरीर में सभी अस्थियां ठीक इसी प्रकार शरीर के एक सुंदर आकृति प्रदान करने के लिए ढांचे का निर्माण करती है। इस ढांचे को कंकाल कहते हैं। तो शरीर का सबसे पहला पार्ट जो होता है वो कंकाल ही होता है, ठीक है। तो कंकाल हमारे शरीर के सभी अस्थियों शरीर को एक सुंदर आकृति प्रदान करने के लिए ढांचे का निर्माण करती है और इस ढांचे को क्या कहते हैं? कंकाल कहते हैं। देख सकते हैं यहाँ कंकाल।
अब है एक्सरे। मानव कंकाल आकृति। हम शरीर के विभिन्न अस्थियों की आकृति के विषय में किस प्रकार जान पाते हैं? शरीर के कुछ अंगों में मौजूद अस्थियों और उनकी संख्या तथा आकृति के बारे में हमें पता चलता है। अब शरीर के अंदर क्या क्या है, कौन कौन सी आकृति है, इसे हम कैसे पता करते हैं? तो इसे हम लोग एक्सरे के चित्र द्वारा पता करते हैं। तो एक्सरे चित्र जो होता है, हमें शरीर को सभी कठोर अस्थियों की आकृति का पता चलता है, उनमें हुई संभावित क्षति का भी पता चलता है तथा प्रत्येक भाग की अस्थियों की संख्या का भी पता चलता है। किसके माध्यम से? एक्सरे के माध्यम से। तो ये हमारा एक्सरे का कार्य है। अब आगे देखते हैं, ये जो पिक्चर दिया हुआ है देख सकते हैं, ये दिया हुआ है टखने एवं घुटने की संधियों का एक्सरे है। ये एक्सरे है। अभी भी हम लोग किसी अगर किसी का हाथ पैर अगर टूट जाता है तो सबसे पहले एक्सरे करा के देखा जाता है। तो एक्सरे का मतलब समझ गए। अब हम देखते हैं कि आगे क्या दिया हुआ है। अब दिया है कि अपनी उंगलियों को मोड़िए, क्या आप उन्हें प्रत्येक संधि स्थल को मोड़ सकते हैं? उसकी मध्यमा में कितनी अस्थियां हैं? तो हम लोग उंगली को, पूरा उंगली को तो नहीं मोड़ सकते हैं, लेकिन जहाँ से वो दो पार्ट में बटा हुआ उस वहाँ से हम लोग मोड़ सकते हैं। जैसे कि डायग्राम में आपको दिख रहा होगा, देखिए यहाँ से हम लोग उंगली को मोड़ सकते हैं, ठीक है। ये क्या है, ये दो पार्ट में डिवाइड है, इसीलिए हम लोग यहाँ से इसको मोड़ सकते हैं। आपकी कलाई लचीली है, यह अनेक छोटी छोटी अस्थियों से बनी होती है जिन्हें कार्पेल कहते हैं। तो कार्पेल किसे कहते हैं? <coughs> सॉरी, कार्पेल किन्हें कहते हैं? ये प्रत्येक, यह जो है अपने, सॉरी, यह अनेक छोटी छोटी अस्थियों की व्यवस्था होती है जो कलाई को लचीला बनाता है। तो कलाई को लचीला कौन बनाता है? कार्पेल। क्रियाकलाप फोर देखते हैं। दिया हुआ है कि गहरी सांस भरकर इसे कुछ समय तक रोकिए रहिए। अपने वक्ष एवं पीठ को हल्के से दबाकर अपनी अस्थियों का अनुभव कीजिए। जितनी पसलियां वक्ष अस्थियों को आप गिन सकते हैं, गिन लीजिए। ध्यान से देखिए कि वक्ष की अस्थियों की तुलना अपने उपयुक्त अनुभव से कीजिए। हम देखते हैं ये वक्ष यानी फेफड़ा है, इसे देख सकते हैं। जब हम सांस को रोकते हैं, ऊपर की ओर खींचते हैं, तो ये आप कह रहा है कि आप इसे काउंट कर सकते हैं, ठीक है, जिसको हम लोग पसली पिंजर कहते हैं। तो पसलियाँ जो होता है, पसलियाँ विशेष रूप से मुड़ी हुई है, वो वक्ष की अस्थि एवं मेरुदंड से जुड़कर एक बॉक्से बॉक्स की संरचना करती है। इस शंकु रूपी बक्से को पसली पिंजर कहते हैं। पसली पिंजर किसे कहते हैं? पसलियां विशेष रूप से मुड़ी होती है जो वृक्ष की अस्थियों एवं मेरुदंड से मेरुदंड से ज, मेरुदंड से जकड़ कर जो होता है एक बक्से की रचना बनाती है और इसे शंकुरूपी बक्से को क्या कहा जाता है? पसली कहा जाता है। और वक्ष के दोनों तरफ में बारह पसलियां होती है। वक्ष के दोनों तरफ में कितनी पसलियां होती है? बारह पसलियां होती है। और और हमारे शरीर के कुछ महत्वपूर्ण अंग इसमें सुरक्षित रहते हैं। किसमें? पसलियों में। अपने कुछ मित्रों को को बिना घुटने मोड़े झुककर अपने पाँव की उंगलियों छूने को कहियो। क्या यह चिकनी, समतल अथवा अखंड है? अपनी उंगलियों को अपने मित्र की गर्दन से प्रारंभ करके उसकी पीठ पर नीचे की ओर लाइए। आप, आपके द्वारा अनुभव की गई संरचना मेरुदंड है। तो मेरुदंड कहाँ होता है हमारे? ये देख सकते हैं, फिगर दिख दिख रहा है, तो ये हमारे पीठ में होता है मेरुदंड, ठीक है। तो मेरुदंड किसे कहते हैं? यह जो होता है यह अनेक छोटी छोटी अस्थियों से बनी कशेरुकी है जो गर्दन से लेकर नीचे पीठ तक जाती है। मेरुदंड जो होती है तैंतीस कशेरुकाओं का बना होता है। कितने? तैंतीस कशेरुकाओं का बना होता है। कौन? मेरुदंड। यदि मेरुदंड केवल एक ही अस्थि का बना होता तो क्या आपका मित्र इस प्रकार नीचे झुक सकता था? अपने मित्र को खड़े होकर हाथों से किसी दीवार को धक्का लगाने के लिए कहिए। उससे कहिए कि वह अपने हाथों से दीवार पर धक्का लगाने का प्रयास करे। क्या आपको उसके कांधों के समीप दो उभरी हुई अस्थियां दिखाई देती है जिन्हें कंधे की अस्थियां कहते हैं? कंधे की अस्थियां देख सकते हैं, यहाँ डायग्राम में दिख रहा है कंधे की अस्थियां। ये जो है ना, इसे क्या कहते हैं? कंधे की अस्थियां कहते हैं। कंधे के समीप दो उभरी हुई अस्थियां होती है जिसे कंधे की अस्थियां कहते हैं। यह संरचना श्रेणी अस्थियां हैं। यह बॉक्स के समान एक जैसी संरचना बनाती है। अब श्रेणी अस्थियां की बात करते हैं। श्रेणी अस्थियां कहाँ ये है श्रेणी अस्थियां, देख सकते हैं। ये जो स्ट्रक्चर है हमारा श्रेणी अस्थियां का है। तो श्रेणी अस्थियां इसे कुल्हे की हड्डी कहते हैं, इसे कुल्हे की हड्डी भी कहा जाता है। यह बॉक्स के समान जो आमाशय के नीचे पाए जाने वाले अंगों की रक्षा करती है। कौन? श्रेणी अस्थियां। अब है कि आपकी खोपड़ी अनेक अस्थियों के एक दूसरे से जुड़, जुड़ने से बनी है। यह हमारे शरीर के अति महत्वपूर्ण अंग मस्तिष्क को परिबद्ध करके आपकी सुरक्षा करती है। हमने अपने कंकाल की अपने कंकाल की बहुत सी अस्थियां तथा संधियों के बारे में चर्चा की। कंकाल के कुछ अतिरिक्त अंग भी हैं जो हड्डियों जितने कठोर नहीं होते और जिन्हें मोड़ा जा सकता उन्हें उपास्थि कहते हैं। उपास्थि किसे कहते हैं? कंकाल के अतिरिक्त कुछ अंग भी हैं जो हड्डियों जितने कठोर नहीं हो, मतलब हड्डियां के जैसा कठोर नहीं होता है, अतः जिन्हें मोड़ा जा सकता है। जैसे कि एग्जाम्पल में हम कर्णपाली को ले सकते हैं। कर्णपाली इसे कान का जो बाहरी परत होता है इसको कह सकते हैं कर्णपाली।
आपको अंगुलियों के बीच दबाने पर कर्णपाली एवं ऊपर के हिस्से में कोई अंतर महसूस हुआ? क्या आपको ऐसा लगा कि कान का उभरी हुई भाग लचीला नहीं है जितना कि हमारी कर्णपाली, परंतु यह अस्थि जैसा कठोर भी नहीं है। ये उपास्थि है। शरीर की संधियों में भी उपास्थि पाई जाती है। शरीर की संधियों में भी उपास्थि पाई जाती है। हमने अपने शरीर की उन अस्थियों एवं उनकी संधियों के विषय में जानकारी प्राप्त कर ली जो विभिन्न प्रकार की गति करने में हमारी सहायता करती है। अस्थियों को इस प्रकार गति करने योग्य कौन बनाए, इसके बारे में हम जानते हैं। अपने एक हाथ की मुट्ठी बनाइए। मुट्ठी के अंगूठे से इसी बाजू के कंधे को छूने का प्रयास कीजिए। देख सकते हैं यहाँ पे मुट्ठी बनाना है और क्या करना है, इस तरीके से इसको बाजू को मोड़ना है केहनी के माध्यम से, ठीक है। ये क्या है कि अस्थि को गति प्रदान करने में दो पेशियों संयुक्त रूप से कार्य कर रही है। क्या आप अपनी ऊपरी भुजा में कुछ परिवर्तन अनुभव करते हैं? तो क्या होगा कि ऊपरी वाला जो भाग मांस होगा वहां पे फूल जाएगा। दूसरे हाथ से उसे छूकर देखिए, क्या आपको कोई उभरा हुआ भाग दिखाई देता है? इसे पेशी कहते हैं। संकुचित लंबाई में कमी होने के कारण पेशियां उभर जाती है। तो क्या होता है, पेशियों के संकुचन तथा शिथिलन से अस्थियों को गति प्राप्त होती है। अस्थियों को गति किससे प्राप्त होती है? पेशियों को संकुचन तथा शिथिलन से, जहां वह संयुक्त रूप से कार्य करती है। तो बस इसमें इतना ही समझना था। अब दिया है कि किसी अस्थि को गति प्रदान करने के लिए दो पेशियां संयुक्त रूप से कार्य करना, जब दो पेशियों में से कोई एक सिकुड़ती है तो अस्थि उसी दिशा में खिंच जाती है। युगल की दूसरी पेशी को शिथिल यानी लंबाई में बढ़कर पतली हो जाती है अवस्था में पाई जाती है। अस्थि को विपरीत दिशा में गति करने के लिए अब शिथिल पेशी सिकुड़ कर अस्थि को अपनी पूर्व स्थिति में खींचती है, जबकि पहली पेशी अब शिथिल हो जाती है। पेशी केवल खींची जा सकती है, वह धक्का नहीं दे सकती। अतः एक अस्थि को गति देने के लिए दो पेशियों को संयुक्त रूप से कार्य करना होता है। तो पेशियों के संकुचन तथा शिथिलन से क्या होता है, अस्थियों में गति प्राप्त होती है, जहां वह संयुक्त रूप से कार्य करती है। तो अब हम समझे। अब है कि जंतुओं की चाल, इसमें पढ़ना है जंतुओं की चाल, तो इतना हमें नहीं पढ़ना है, बस हम सभी सारी जंतुओं के बारे में एक बार देख लेते हैं। केचुआ, केचुआ के बारे में अगर हम बात करें तो केचुआ क्या करता है, केचुआ का केचुआ का जो चलना होता है वो किस तरीके से चलता है, तो केचुआ की शरीर जो होती है वो छल्ले बन, बना प्रतीत होता है। क्या होता है, छल्ले जैसा बना हुआ प्रतीत होता है, जिसे हम लोग पिक्चर में देख सकते हैं। देख सकते हैं किस तरीके से इसका शरीर बना हुआ है, कटा कटा टाइप का है, छल्ला इसे कहा जाता है, छल्ले टाइप की बनी होती है। इनमें अस्थियां नहीं होती है। क्या होता है, इसमें अस्थि नहीं होती। अगर अस्थि होती तो ये शरीर के माध्यम से नहीं रेंग पाता, परंतु पेशियां मिनट, अस्थियां नहीं होती है लेकिन पेशियां होती है। अस्थियां नहीं होती है लेकिन पेशियां होती है, जो इसके घटने बढ़ने में सहायता करती है। पेशियां होगा तभी तो ये जब ये रेंगता है तो क्या करता है, शरीर को पहले छोटा करता है फिर बड़ा करता है, छोटा करता है फिर बड़ा करता है। तो इसे हम केचुए के बारे में समझे। केचुए के बारे में क्या समझे कि केचुए के शरीर छल्ले का बना प्रतीत होता है, इनमें अस्थियां नहीं होती है परंतु पेशियों होती है जो इसके घटने बढ़ने में सहायता करती है। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट दिया हुआ है। अब नेक्स्ट है घोंघा। घोंघा के बारे में हम समझते हैं। तो घोंघा जो होता है, सबसे पहले हम घोंघा का डायग्राम देखते हैं। ये देख सकते हैं ये घोंघा है। तो ये घोंघा का जो घोंघे की पीठ पर बनी गोल संरचना को घोंघे का कवच या बाह्य कंकाल कहते हैं। ये जो गोल सा संरचना होता है इसे कवच या बाह्य कंकाल कहते हैं। यह न तो अस्थियां का बना होता है और न ही चलने में सहायता करता है। ये जो है कंकाल ना ही अस्थियां का बना होता है और ना ही चलने में सहायता करता है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं तिलचट्टा के बारे में। तिलचट्टा को देख सकते हैं, इसका डायग्राम हम पहले देखते हैं। ये देखिए तिलचट्टे के बारे में हम समझते हैं। तो दिया हुआ है तिलचट्टा जो है जमीन पर चलता है, दीवार पर चढ़ता है और वायु में उड़ता भी है। तिलचट्टा क्या करता है, तिलचट्टा जो है वो जमीन पर भी चलता है, दीवार पर भी चढ़ता है और वायु में उड़ता भी है। इनमें तीन जोड़ी पैर होती है। तिलचट्टा में तीन जोड़ी पैर होती है जो चलने में सहायता करता है और इसका शरीर कठोर बाह्य कंकाल द्वारा ढका होता है। यह बाह्य कंकाल विभिन्न एकांकों को परस्पर संधियों द्वारा बनाता है, जिसके कारण गति संभव हो पाती है। तो तिलचट्टा के तीन जोड़ी पैर होते हैं, यह वायु में उड़ता भी है, इसका शरीर कठोर और बाह्य कंकाल द्वारा ढका होता है जो परस्पर संधियों द्वारा जुड़ा होता है, जिसके कारण यह गति कर पाती है। अब है पक्षी। पक्षी के बारे में हम समझते हैं। क्रियाकलाप एट में दिया है पक्षी के बारे में। तो दिया है कि पक्षी हवा में उड़ते हैं, भूमि पर चलते हैं, बत्तख तथा हंस जैसे कुछ पक्षी जल में तैरते हैं। पक्षी इसीलिए उड़ पाते हैं क्योंकि उनका शरीर में उड़ने के लिए अनुकूलित होता है। उनकी अस्थियां वायु में प्रकोष्ठ होते हैं, जिनके कारण उनकी अस्थियां हल्की मजबूत होती है। पार्श्वपाद यानी आगे वाला जो पैर होता है उसको कहते, सॉरी पीछे वाला पैर को कहते हैं पार्श्वपाद। अस्थियां चलने एवं बैठने के लिए अनुकूलित होती हैं। अग्रपाद की अस्थियां रूपांतरित होकर पक्षी के पंख बनाती है। और अग्रपाद किसको कहते हैं? जो उसका पंख होता है उसे अग्रपद कहते हैं। कंधे की अस्थियां मजबूत होती है। वक्ष की अस्थियां उड़ने वाली पेशियों को जकड़ जकड़े रखने के लिए विशेष रूप से रूपांतरित होती है। पंखों को ऊपर नीचे करने में सहायता होती है। तो पक्षियां के बारे में हम समझे कि पक्षियां में हड्डियां जो होती है वो खोखली परंतु मजबूत भी होती है। इसकी हड्डी जो होती है, देख सकते हैं इसका हड्डी, ये जो खोखला होता है लेकिन क्या होता है, बहुत मजबूत होता है।
इनके पार्श्वपाद यानी पैरों की अस्थियां चलने तथा बैठने के लिए अनुकूलित होती है। वक्ष की वक्ष की अस्थियों पंखों में रूपांतरित होकर उड़ने में सहायता करता है। वक्ष यानी पंख जिसको बोलते हैं, वो जो है वो उड़ने में मदद करता है। अब बात करते हैं मछली के बारे में। तो सबसे पहले मछली के बारे में समझते हैं कि मछलियाँ अपनी धारा रेखीय मतलब नाव के जैसी, तो मछली की संरचना कैसी होती है? मछलियाँ जो है अपनी धारा रेखीय नाव जैसी आकृति के कारण जल में आसानी से तैर पाती है। मछलियाँ क्या करती है? जल में तैरती है। क्यों? क्योंकि उसका जो मतलब मछलियाँ की जो आकृति होती है वो धारा रेखीय यानी नाव की जैसी होती है और यह आसानी से तैरती है। मछली का कंकाल जो होता है वो दृढ़ पसलियों से ढका रहता है। मछलियों का कंकाल क्या होता है? दृढ़ पसलियों से ढका रहता है। देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ है कि मछली का सिर एवं पूंछ उसके मध्य भाग की अपेक्षा पतला एवं नोकीला होता है। शरीर की ऐसी आकृति धारा रेखीय कहलाती है। क्या होता है कि पीछे वाला पार्ट क्या है? पतला है और आगे वाला पार्ट क्या है? चौड़ा है। इसी, इसकी विशेष आकृति के कारण जल इधर उधर बहकर निकल जाता है और मछलियां जल में सरलता से तैर सकती है। मछली का कंकाल दृढ़ पेशियों से ढका रहता है। तैरने की प्रक्रिया में शरीर का अग्रभाग एक ओर मुड़ जाता है तथा पूंछ विपरीत दिशा में जाती है। मछलियां का चित्र 8.24 में के अनुसार शरीर को मोड़ती है तो तीव्रता से उसकी पूंछ दूसरी दिशा में मुड़ जाती है। इससे एक झटका सा लगता है और मछली आगे की ओर चल जाती है। इस प्रकार के क्रमिक ताल से मछली आगे की ओर तैरती है, तैरती रहती है। पूंछ के पंख इस कार्य में इसकी सहायता करती है। मतलब मछली का जो पूंछ होता है वो तैरने में इसको ज़्यादा हेल्प करती है। मछलियों के शरीर और पंख भी होते हैं जो तैरते समय जल में संतुलन बनाए रखने तथा दिशा निर्धारण में सहायता करते हैं। क्या आपने कभी ध्यान से ध्यान दिया है कि गोताखोर अपने पैरों में इन पंखों की तरह के विशेष अरित्र, जिसको फ्लिपर कहते हैं, पहनते हैं, जो उन्हें जल में तैरने में सहायता करता है। गोताखोर। अब है सर्प। सर्प मतलब सांप कैसे चलते हैं इसके बारे में हम बात करते हैं। तो सांप को फिसलते हुए आगे बढ़ते देखा होगा, क्या यह सीधा चलता है? सर्प का मेरुदंड जो होता है वो लंबा होता है। शरीर की पेशियां छिन्न एवं असंख्य होती है, वो परस्पर जुड़ी होती है, चाहे वो दूर ही क्यों न हो। पेशियां मेरुदंड, पसलियां एवं त्वचा को एक त्वचा को भी एक दूसरे से जोड़ती है। शरीर सर्प का शरीर अनेक वलय में मुड़ा होता है। इसी प्रकार सर्प का प्रत्येक वलय उसे आगे की ओर धकेलता है और इसका शरीर अनेक वलय बनाता है और प्रत्येक वलय आगे को धक्का देता है। इस कारण सर्प जो है बहुत तेजी से आगे की ओर चलता है, परंतु सरल रेखा में नहीं चलता है। हमने विभिन्न जंतुओं की गति विभिन्न जंतुओं की गति प्रदान करने वाली अस्थियां एवं पेशियों के विषय में जानकारी प्राप्त की। पहेली एवं पहेली स्किप करते हैं, ये पढ़ना जरूरी नहीं है।
अब दिया है कि उन जंतु, यहाँ से पढ़ते हैं। इसी प्रकार आपके मस्तिष्क में अनेक प्रश्न उभर रहे होंगे। प्रसिद्ध ग्रीक दार्शनिक अरस्तु ने अपनी पुस्तक गेट ऑफ एनिमल्स में स्वयं अपने आप से ऐसे अनेक प्रश्न पूछे, विभिन्न जंतुओं के शरीर में विभिन्न भाग क्यों होते हैं? यह विशेष अंग विशेष अंग उन जंतुओं की विशेष गति में किस प्रकार सहायक है? विभिन्न जंतुओं के शारीरिक अंगों में क्या समानताएं हैं, विभिन्नताएं हैं? विभिन्न जंतुओं के चलने के लिए कितने अंगों की आवश्यकता होती है? मनुष्य के दो पैर तथा गाय और भैंस के चार पैर होते हैं। बहुत से जंतु समपादी होते हैं, क्यों? हमारे पैरों के मुड़ने का ढंग हम हमारे हाथों की तुलना अलग क्यों है? इतने अधिक प्रश्न संभवतः अपने क्रियाकलापों द्वारा हमने कुछ प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करने का प्रयास किया। हम कुछ प्रश्नों का उत्तर खोजते हैं। तो ये बस हम इतना समझे कि विभिन्न जो जानवर होते हैं, मानव होते हैं, वो सब अलग अलग तरीके से मूवमेंट करते हैं, अलग अलग तरीके से चलने का भी अलग अलग तरीका होता है। वहीं हमने सांप का बात किया, सांप जो है वो रेंगने का काम करता है, केचुआ भी रेंगने का काम करता है। सांप जो है वो हमेशा सीधा नहीं चलता है। और मछली के बारे में हमने बात किया, मछली क्या है, वो धारा रेखीय होती है, जिसके कारण वो पसली, उसका जो मछली का कंकाल होता है वो धृष्ट पसलियों का बना होता है। मनुष्य पैर के द्वारा चलता है। तो हमने इस सारे चीज़ों को समझा। तो अब आगे देख सारांश थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, उसके बाद हमारा समाप्त हो जाएगा। तो सारांश में दिया है कि अस्थि एवं उपास्थि मानव कंकाल बनाते हैं। मानव कंकाल क्या बनाता है? अस्थि एवं उपास्थि मिलकर मानव कंकाल बनाते हैं। यह शरीर का पिंजर बनाता है और इसे एक आकृति भी देता है। कंकाल चलने में सहायक और आंतरिक अंगों को सुरक्षा करता है। कंकाल क्या करता है? आंतरिक अंगों को सुरक्षा प्रदान करता है। मानव कंकाल खोपड़ी, मेरुदंड, पसलियां, वक्ष की अस्थि, कंधे एवं श्रेणी मेखला तथा हाथ एवं पांव की अस्थियां से बनता है। अब है पेशियों को जोड़े के एकांतर क्रम में सिकुड़ने एवं फैलने से अस्थियां गति करती है। नेक्स्ट है, अस्थियों की संधियां अनेक प्रकार की होती है। यह इस प्रकार की प्रकृति एवं गति की दिशा पर निर्भर करता है। पक्षियों की धृष्ट पेशियों एवं सॉरी तथा हल्की अस्थियां मिलकर उन्हें मुड़ने में सहायता करती है। ये पंखों को फड़फड़ा कर उड़ते हैं। उसके बाद है मछली। मछली जो है वो शरीर के दोनों ओर एकांतर क्रम में वलय बनाकर जल में तैरती है। सर्प जो है अपने शरीर के दोनों ओर एकांतर क्रम में वलय बनाते हुए भूमि पर वलयाकार गति करता हुआ आगे की ओर फिसलता है। बहुत सारी अस्थियां एवं उसमें जुड़ी पेशियां शरीर की आगे की ओर धक्का देती है।
उसके बाद तिलचट्टा जो है शरीर के एवं पैर कठोर आवरण से ढके होते हैं, जो बाह्य कंकाल बनाता है और वक्ष की पेशियां तीन जोड़ी पैरों एवं दो जोड़ी पंखों से जुड़ी होती है। तिलचट्टे को चलने एवं उड़ने में सहायता करता है। तो तीन जोड़ी पैर भी होते हैं। अब है केचुआ। केचुआ में गति शरीर की पेशियों के बारी बारी विस्तरण एवं संकुचन से होती है। शरीर की अंत सतह पर शंकु केचुओं को भूमि पर पकड़कर बनाने, भूमि पकड़कर बनाने में सहायक है। वहीं घोंघा जो है वो पेशीय पाद में पेशीय पाद की सहायता से चलता है। तो घोंघा किसकी सहायता से चलता है? पेशीय पाद की सहायता से चलता है। तो ये चैप्टर हमारा यहाँ पे समाप्त होता है। तो आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।